इंडियन प्रेमियर लीग सीजन 14 तलने के बाद हर किसी को BCCI के उस एलान का इंतिजार है जिसमें बाकी बच्चे हुए मैचों की तारीक और जगा की खुशना होगी कुछ तीमों में कॉरोना की एंट्री होने के बाद BCCI को IPL डालने के लिए मजबूर होना पड़ा IPL 14 के सस्पेंड होने तक 29 मैच खेले गए थे और 31 मुकाबले बाकी है अब ये बच्चे हुए मैच कब खेले जाएंगे ये एक बड़ा सवाल है इस बिच IPL सीजन 14 के बच्चे हुए मैचों को लेकर श्रिलंका क्रिकेट ने BCCI की मदद करने के इच्छार जाता है श्रिलंका क्रिकेट ने बचे हुए 31 मैचों को सितंबर में श्रिलंका में आयोजित करने का ओफर दिया है श्रिलंका क्रिकेट ने कहा कि हम अपना टोर्नामेंट लंका प्रिमियर लीग आयोजित कराने के बाद IPL आयोजन करवा सकते हैं एक रिपोर्ट की मुताबिक श्रिलंका क्रिकेट की मैनेजिन समिती के मुख्या अर्जुना बी सिल्वा ने कहा हाँ हम निश्चित रूप से सिदंबर के महिने में आईपेल की मेजबानी के लिए एक विंडो प्रदान कर सकती हैं उन्होंने कहा कि हम सुन रहे हैं कि यूए उनका एक विकल्प है लिकिन श्रिलंका को सभी कारणों से नेजर अंदाज नहीं किया जा सकता हम जुलाई अगस में लंका प्रेमियर लीग की मेजबानी करने की योजना बना रहे हैं और सितंबर में आईपेल के लिए मैदान और अन्य बुनियादी धांचा तैयार हो जाएगा आपको बता दें पिछले साल आईपेल का सफल आयोजन यूए इए में कराया गया था तो निश्चित तोर पर यूए एक विकल्प तो जरूर हो सकता है उसके अलावा खबरों की माने तो इंग्लैंड ने भी आईपेल 2021 के ब झालवा झालवा घंगरू थास्टामा खबड़ तेंगेल कि जूए आईब ने पस रधेंगर म्ली अचेल के विकल्पल आईपेल का सबस्पल का opens, जाएगा तोर प्यूपट का थूशए तोर फूसा दिस धोस्वाजन पालवा खबरों कि पन झायो कि कि भी आया हैं हैं हो